26 अक्टूबर को देद राप भारती टीम का वेस्ट इंडीज और उस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन-तीन टी-ट्वेंटी के लिए टीम का एलान हुआ सभी फैंस को और खेल प्रेमियों को उमीद थी कि ये सेलेक्शन कुछ नए खिलाडियों को मौका देगा पर किसी फैन ने ये नहीं सोचा था कि धोनी को उनके करियर में पहली बार ड्रॉप किया जाएगा टीम मैनेजमेंट ने धोनी के खामोश चल रहे बल्ले को टी-ट्वेंटी में भी खामोश कर दिया धोनी को वेसिंडीज और उस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन-ती टी-ट्वेंटी के लिए ड्रॉप कर दिया गया ये बात बिल्कुल सही है कि उम्र के इस पड़ाव में तकरिबन सभी खिलाडियों के साथ ऐसा होता है चाहे वो सचिन हो, सहवाग हो, सौरफ गांगुली हो अगर खेल में आपका बल्ला नहीं चल रहा तो क्रिकेट आपका इंतिजार नहीं करता पर फैंस के लिए ये हमेशा दिल तूटने वाला होता है धोनी को T20 से ड्रॉप करते ही सोशल मीडिया पर भी धोनी को लेकर फैंस मायूस नजर आए